नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि स्प्लिट एयर कंडीशनर में universal pcb को खरीदने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए तथा इन्हें इंस्टॉल करते हुए जो समस्याएं आती हैं हम उन्हें कैसे दूर करें। अभी आप जो सामने दोस्तों यह पीसीबी देख रहे हैं, इसका जो मॉडल नंबर है वो है Q D U zero eight C. दोस्तों यह universal pcb है और इसकी जो खासियत यह है कि इसके अंदर ट्रांसफार्मर की सप्लाई दी जाती है पीसीबी के अंदर और इसमें जो कैपेसिटर फ़ैन का लगता है वो अलग से ही होता है। इसलिए कई वो बातें हैं जिन्हें हमें अक्सर ध्यान में रखना चाहिए। इसलिए जब भी आप किसी भी स्प्लिट एयर कंडीशनर में पीसीबी को लगाएं तो उसकी पुराने पीसीबी को देख लीजिए, क्या उसका कैपेसिटर उस पीसीबी में लगा हुआ है या फिर उसका कैपेसिटर अलग से है। उसी के हिसाब से हमें नई पीसीबी का चयन करना चाहिए जो हम यूनिवर्सल टाइप लगाने जा रहे हैं। दोस्तों क्योंकि इसमें कई मॉडल आते हैं जो हमारे एयर कंडीशनरों के टाइप के अनुसार ही चाइनीज़ कंपनी ने डेवलप की हैं। लगभग चाइनीज़ कंपनी की ही यह पीसीबी होती है, इनके नाम अलग अलग हो सकते हैं लेकिन पीसीबी लगभग चाइनीज़ कंपनी के द्वारा ही बनाई जाती है। अभी जो आप सामने यह पीसीबी देख रहे हैं, इसकी जो सप्लाई है वो 12 वोल्ट ट्रांसफार्मर से दी जाती है और इसमें कैपेसिटर अलग से लगाया जाता है। तो हमने क्या किया कि पुराने पीसीबी का कैपेसिटर निकालकर हमने इसमें वायरें उस कैपेसिटर में जोड़ दी हैं और इसे अलग से इंस्टॉल कर दिया है। कई प्रकार के मॉडल नंबर होते हैं जो हमें भिन्न भिन्न टाइप के एयर कंडीशनरों के हिसाब से ही पीसीबी का चयन करना चाहिए। आज हम दो पीसीबी को इंस्टॉल करेंगे और उनके बारे में आने वाली समस्याओं के बारे में जानेंगे, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बन रहिएगा। तो दोस्तों पीसीबी को फिक्स करने से पहले हम यह जो सामने आप दो पीसीबी देख रहे हैं, इनमें मूलभूत अंतर क्या है वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जो आपको हमेशा पता होना चाहिए किसी भी एयर कंडीशनर में पीसीबी लगाने से पहले। देखिए इसमें एक ट्रांसफार्मर दिया हुआ है, यानी कि इस पीसीबी में सप्लाई ट्रांसफार्मर के द्वारा दी गई है और इस पीसीबी में सीधे ही डायरेक्ट सप्लाई दी गई है। और इसमें जो रिवर्सिंग वाल्व वाले एयर कंडीशनर होता है, ये दोनों पीसीबी उस एयर कंडीशनर में भी लग सकते हैं, यानी कि जो सर्दियों में गर्म हवा और गर्मियों में ठंडी हवा, ऐसे एयर कंडीशनर में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन यह दोनों पीसीबी इन्वर्टर टाइप वाले एसी में इस्तेमाल नहीं की जा सकती और ना ही उन एयर कंडीशनर में जिसमें जिसके इंडोर में डीसी की फ़ैन मोटर लगी हुई है। इसलिए आपको यह दोनों बातें अवश्य याद रखना चाहिए। इसमें रूम सेंसर का जैक दिया हुआ है, कोयल सेंसर का जैक दिया हुआ दोस्तों, और एक रिले दी हुई है कंप्रेशर की, एक में स्विंग का जैक भी दिया हुआ है और एक में नहीं है। और अभी मैं आपको इसके मॉडल नंबर बताता हूँ। जो राइट साइड में है वो उसका मॉडल नंबर है Y Y U zero eight P G bracket S W, और एक जो राइट लेफ्ट साइड मॉडल है दोस्तों वो है U Q D U zero eight C. इनमें दोस्तों अंतर यह है कि जो आप राइट साइड में पीसीबी देख रहे हैं, यह है मॉडल नंबर अभी आप जो सामने देख रहे हैं, इसमें दो जैक दिए हुए हैं फ़ैन मोटर के। इसके अंदर जो फ़ैन मोटर कैपेसिटर वो इनबिल्ट है, वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। इसमें आप फ़ैन मोटर का पीजी वाला जैक भी लगा सकते हैं। दोस्तों पीजी यानी कि प्लस जनरेटर का एक कार्ड होता है जो हमारी फ़ैन मोटर के अंदर लगा होता है, जो फीडबैक देता है हमारी पीसीबी को। अगर हमारी पीसीबी हमारी फ़ैन मोटर नहीं चलती तो उस पर एरर आ जाता है और यही वो फीडबैक होता है। यानी कि हमारा फ़ैन मोटर अगर ना घूमे तो यह फीडबैक हमारे पीसीबी को चला जाता है और हमें पता चल जाता है। यह जो प्लस जनरेटर वाला जो टेक्निक होती है दोस्तों, यह रूटर की घूर्ण गति को मापता है और अगर रूटर नहीं घूमेगा तो यह फीडबैक पीसीबी को देगा, जिससे कि हमें पता चल जाता है कि हमारी फ़ैन मोटर नहीं चल रही। इसलिए जो यह पीसीबी है यह उन्हीं एयर कंडीशनर के अंदर लगानी चाहिए जिसका कैपेसिटर इनबिल्ट है और जिसमें आप पीजी वाले जैक को भी लगाना चाहते हैं। तो दोस्तों अब हम एक पीसीबी को फिट करने जा रहे हैं जिसका मॉडल नंबर है Q D G U zero eight C. लेकिन हमने गलती यहाँ यह कर दी कि हम उस पीसीबी को लेके आए हैं जिसका कैपेसिटर का कनेक्शन बाहर से होता है और हम जो सैमसंग की पीसीबी है इसका कैपेसिटर इसी के अंदर दिया हुआ था, इसलिए हमें Y Y U zero eight P G वाली पीसीबी का चयन करना चाहिए था। इसलिए अब हम इसमें उस कैपेसिटर को हमने पीसीबी से बाहर निकाल लिया है और उसके जैक को भी बाहर निकाल लिया है और उसकी वायर को हमने उस जैक पर अटैच कर दिया, यानी कि दो कैपेसिटर की वायर और एक मेन यानी कि स्पीड की वायर। तो हमने यह कनेक्शन बाहर ही इस पीसीबी में कर लिए हैं। इसलिए आप ऐसी गलती ना करें और आप पुरानी पीसीबी के हिसाब से ही नई पीसीबी का चयन करें। जैसे कि पुराने पीसीबी में कैपेसिटर इनबिल्ट दिया हुआ था तो आपको आपको Y Y U zero eight P G वाली पीसीबी का ही चयन करना चाहिए था जिसमें कंप्रेशर जिसमें कैपेसिटर इनबिल्ट है। इसलिए अब हमें ये फेरबदल करना होगा, तभी हम यह पीसीबी लगा पाएंगे। इसलिए आप उस कैपेसिटर को बाहर निकाल लीजिए जो पुरानी पीसीबी में है, या फिर आप कैपेसिटर नया भी ले सकते हैं और उसकी वायरों को सोल्डरिंग कर दीजिए, दो कैपेसिटर की वायर। लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा उसके प्रिंट वगैरह देखने होंगे तभी आप ऐसा कर पाएंगे। इसलिए अगर आप इसके बारे में परिपक्व है तभी आप यह करें, नहीं तो आप पीसीबी ख़राब कर सकते हैं। अगर आप इसकी जगह Y Y U zero eight P G वाली पीसीबी का इस्तेमाल करते तो आपको कुछ भी फेरबदल नहीं करना था, सिर्फ आपको कनेक्शन ही करने थे। ये सभी इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं रिमोट की। दोनों पीसीबीओ में कोई अंतर नहीं है, एक ही कंपनी की पीसीबी है, सिर्फ इनके नाम अलग अलग हैं और इनके मॉडल नंबर अलग हैं। तो आपको कैपेसिटर कनेक्शन बाहर ही करना। अब हमने उस पीसीबी का कनेक्शन जो कैपेसिटर के थे वो बाहर ही कर दिए। अब हम इसे उस इंडोर में फिट करने जा रहे हैं, इसलिए आपको कुछ भी नहीं करना है। जो फ़ैन मोटर का जैक है उसे आपको उस जैक में फिट कर देना है जो हमने पुरानी पीसीबी वाले से निकाल कर लगाया था। और इसको सही तरीके से आप स्पेस देखकर सेट कर दीजिए, क्योंकि इसमें ट्रांसफार्मर की सप्लाई दी हुई है, इसलिए आपको ट्रांसफार्मर को भी फिट करना होगा। अगर आप यहाँ पर Y Y U zero eight P G वाली पीसीबी का इस्तेमाल करते तो आपको ये समस्या नहीं आती। एयर कंडीशनर ऑन हो चुका है, कंप्रेसर ने रन करना शुरू कर दिया है। इसलिए आपको सभी कनेक्शन ध्यान से करने हैं। आपको मेन वाली जगह मेन लगानी है और न्यूट्रल वाली जगह पर न्यूट्रल लगानी है। सारे इंस्ट्रक्शन साफ से दिए हुए हैं जिन्हें आप आसानी से पढ़कर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कंप्रेसर ने चलना शुरू कर दिया है, फ्रोस्टिंग आना शुरू हो गया है। इसलिए आपको ध्यान से ही सभी कनेक्शनों करना है। जो हमारी फ़ैन मोटर का छोटा जैक है उसे आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, उसमें ऐसी कोई समस्या नहीं आने वाली, क्योंकि हमने पूरे मैकेनिज्म को बदल दिया है, यानी कि पूरी पीसीबी को बदल दिया है। इसलिए अगर आपको छोटे जैक का भी इस्तेमाल करना है तो आप Y Y U zero eight P G वाली हमारी पीसीबी का ही इस्तेमाल करें। जैसा मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, तो दोस्तों अब हम जो Y Y U zero eight P G वाला जो आ, हमारा पीसीबी है उसे अब हम इस एयर कंडीशनर में फिट करेंगे। वीडियोकॉन का एक एयर कंडीशनर है और हमने वही गलती इसमें दोहरा दी जो हमने पहले वाले में की थी, यानी कि हमने यहाँ पर पीसीबी का सिलेक्शन किया जिसका कैपेसिटर बाहर दिया हुआ था। तो दोस्तों इस पीसीबी में कैपेसिटर इनबिल्ट है और यूनिट में कैपेसिटर बाहर है, इसलिए हमें करना तो ये चाहिए था कि जो पहले वाली पीसीबी है वो इस यूनिट में लगानी चाहिए थी और इस यूनिट वाली पीसीबी पहले वाले यूनिट में लगानी चाहिए थी। इसलिए आप यह गलती ना करें और यूनिट के हिसाब से ही पीसीबी का चयन करें, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको करना क्या है कि उस जैक में से उन पिन को निकाल लेना है। इस जैक में काफ़ी जो खाने हैं वो खाली हैं और आपको जो पीसीबी में जैक दिया हुआ है फ़ैन मोटर का, जिसमें हमारा मेन और कैपेसिटर के कनेक्शन दिए हुए हैं, उनमें उस हिसाब से ये पिन एडजस्ट कर लेने हैं। लेकिन इसके लिए आपको पीसीबी का प्रिंट को चेक करना होगा और प्रिंट को देखते हुए आपको वो पॉइंट उस खाली खाने में डालने हैं जैक के जो फ़ैन मोटर का है। आराम से आप यह पिन निकाल पाएंगे किसी टेस्ट पेन की मदद से और उन्हें शिफ्ट कर लीजिए इधर या उधर जो खाने खाली हैं। जैसे ही हम जैक हमारी पीसीबी में लगाएंगे उसके हिसाब से आपको ये पिन चेंज कर लेने हैं, जो आप आसानी से करवाएंगे। देखिए हमने अब उस पिन को दो खाने पहले से निकालकर इधर वाले खाने में लगा दिया है, लेकिन इसके लिए आपको पीसीबी में प्रिंट देखना होगा जिस पर कैपेसिटर का प्रिंट होगा, उसी के हिसाब से हमें खाने एडजस्ट करने हैं। अगर आपको डायग्राम नहीं मिल पा रहा तो फैन मोटर पर देख लीजिए।
तो देखिए, अब हमने वो जैक फ़ैन मोटर का पीसीबी के जैक में लगा दिया है। आपको प्रिंट देखना होगा किस किस पॉइंट पर आपको पिन वो चेंज करने हैं। अगर आपको डायग्राम नहीं मिल पा रहा तो आप फ़ैन मोटर पर बने हुए डायग्राम को देख सकते हैं, मोटर को घुमाकर, यानी कि उसको थोड़ा सा इस टाइप में, जिससे आपको डायग्राम दिख जाए। देखिए, अब हम पीसीबी के उन प्रिंट को चेक कर रहे हैं जो हमारे कैपेसिटर के पॉइंट से आए हुए हैं, यानी कि जहाँ पर हमें कैपेसिटर की वायर देनी है और जहाँ पर हमें मेन देनी है, उसी के हिसाब से हमें जैक की वो पिन चेंज करनी है और आपका जैक आसानी से उस पीसीबी में लग जाएगा। इसलिए आप इतनी जद्दोजहद करने से बेहतर है कि आप पीसीबी का चयन पुराने पीसीबी देखकर ही करें। और इसमें जो पीजी वाला जैक है दोस्तों, उसे आप बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दीजिए। अगर आपका जैक समान रूप से मिल पा रहा है तो जैक को लगा दीजिए। तो देखिए, हमें फिर से एक पॉइंट को चेंज करना पड़ा और हमने फिर उस जैक को फाइनली लगा ही दिया और हमने उस पिन को दूसरे खाने में शिफ्ट कर दिया है। हमने प्रिंट को काफ़ी बारीकी से देखा है। आपको यह चीज़ बिल्कुल ध्यान से करनी है और आपको उसी के हिसाब से फ़ैन मोटर कनेक्शन करने हैं, नहीं तो आपकी फ़ैन मोटर ख़राब भी हो सकती है। इसलिए ये गलतियां करने से अच्छा है कि पीसीबी का चयन आप यूनिट वाले पुराने पीसीबी देखकर ही करें। जिसका कैपेसिटर बाहर दिया हुआ है उसमें आप Q D U zero eight C P C B लगाएं और इसका कैपेसिटर इनबिल्ट दिया हुआ है उसमें आप Y Y U zero eight P G वाली आप पीसीबी लगाएं। देखिए, अब हमने मेन को दे दिया है, हमारे फेस को रिले पर दे दिया है और जो कंप्रेसर को वायर ऊपर जाएगी उसको भी हमने रिले पर लगा दिया है। न्यूट्रल को आपको पीसीबी में लगा देना है। इन पीसीबी में साफ-साफ लिखा हुआ है आपको कहाँ पर न्यूट्रल लगानी है, कहाँ पर फेस लगाना है, कहाँ पर कंप्रेसर की वायर लगाना है। इसलिए इसमें कन्फ्यूजन वाली, कन्फ्यूजन होने वाली कोई बात नहीं है, लेकिन आपको ध्यान से करना है। इन सबको करते हुए आपको हमारी एमसीबी को डाउन कर लेना है, यानी कि हमारा लाइव वायर हमारे पीसीबी में नहीं आना चाहिए और ध्यान से आपको सभी कनेक्शन कर लेने हैं। स्विंग का भी जैक इसमें दिया हुआ है, इसमें सप्लाई सीधी ही पीसीबी के अंदर दी हुई है, इसलिए आपको सभी चीज़ें ध्यान से करनी है। और आपको कोयल सेंसर को कोयल में लगाना है और रूम सेंसर को आपको सामने कूलिंग कोयल के सामने एडजस्ट कर देना है। देखिए, एयर कंडीशनर चल पड़ा है, एम्पेयर सही ले रहा है और हमारा रूम टेम्परेचर भी अभी यह दिखा रहा है। आपको दोस्तों इस डिस्प्ले को सीधा पावर के आसपास टच में नहीं आने देना है। इंस्ट्रक्शन आपको पढ़ लेनी है जो भी पीसीबी के ऊपर लगी हुई है। मैं आपको फिर बता देता हूं कि दोस्तों यह पीसीबी इन्वर्टर एसी में नहीं लगेगी और ना ही उन एयर कंडीशनर में लगेगी जिसकी फ़ैन मोटर डीसी पर ऑपरेट होती है इंडोर की। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है। सिंगल स्पीड एयर कंडीशनर में ही है पीसीबी लग सकती हैं। उसके काफ़ी मॉडल आते हैं जैसे कि Q D U zero eight P G C, Q D U zero two C, Q D U zero five C.
आपको जो डिस्प्ले है वो थोड़ा सा ऐसी जगह पर एडजस्ट करना है जहाँ पर हमारा ज़्यादा ज़्यादा विद्युत ना आए, यानी कि आपको पीसीबी से थोड़ा दूर ही इसको रखना है। इंडोर के सेंटर में आप ऐसा कर सकते हैं। कंप्रेसर हमारा रन कर रहा है, सही एम्पेयर ले रहा है और आप आराम से ऐसा कर पाएंगे, इसलिए हमेशा यह बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो दोस्तों, छोटी सी कोशिश थी कि मैं आपको इस बारे में कुछ बता पाऊँ, इसलिए जब भी आप किसी भी एयर कंडीशनर की पीसीबी को चेंज करें तो आप उस पुराने वाली पीसीबी के अनुसार ही नई पीसीबी लेके आएँ। यह बात आपको ध्यान में रखनी है हमेशा। अगर इनबिल्ट कैपेसिटर उसके अंदर है तो इनबिल्ट वाले लेके आने, अगर कैपेसिटर बाहर दिया हुआ तो बाहर वाले कैपेसिटर वाली आपको पीसीबी लेके आनी है। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को अवश्य प्रेस कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।